बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज जो है हम आई बैंडेजिंग किस तरह से करेंगे ये देखने वाले हैं। तो जिसके लिए कि मैंने बैंडेज ले लिया है और पेशेंट के राइट I में जो है हमें बैंडेजिंग करना है तो मैं right side of the patient पे खड़ी हो गई हूँ और पेशेंट के फॉरहेड से जो है बैंडेजिंग स्टार्ट करेंगे। और पीछे की तरफ एक पूरा सर्कल लेने के बाद तरफ के कान के ऊपर से बैंडेज को होते हुए आई को कवर करते हुए हमें और फिर जिस साइड का आई कवर हुआ है उस साइड के कान के नीचे से बैंडेज को होते हुए पीछे की तरफ ले जाना है। अब हमें दूसरी बारी में जो है बैंडेज को ऊपर की तरफ से धीरे धीरे बैंडेज जो जहाँ पे किया है उसके ऊपर से होता हुआ जाएगा और कानों के पास जब जाएगा तो वो उसी तरह से उसके ऊपर से होता हुआ जाएगा। इस तरह से जो है पूरा का पूरा आई जो है हमारा कवर्ड हो जाएगा और ईयर जो है वो कवर नहीं करना है क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ आई की बैंडेजिंग करनी है। जब हम बैंडेज इस तरह से जो है मैंने तीन से चार स्टॉक जो है बैंडेजिंग के किए हैं और जो है हमारा आई जो है वो पूरी अच्छी तरह से कवर्ड हो गया है। अब जो है हम इसको क्लोज़ करेंगे बैंडेजिंग को, तो जिसके लिए एक पूरा सर्कुलर मोड लेकर के बैंडेज को अच्छी तरह से, ताकि बैंडेज जो है वो फिसले नहीं, इसलिए एक सर्कुलर मोड लेकर के उसे हम फिक्स कर लेंगे और पूरा करना है और फिर स्टिकिंग प्लास्टर लगा करके बैंडेज को अच्छी तरह से फिक्स कर लेना है।
EYE Dressing जो है आई की सर्जरी, आईलिड की सर्जरी में किया जाता है, जिसमें कि
जिससे कि आँखों के ऊपर प्रेशर कम पड़े। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना ना भूलें अपकमिंग वीडियोस के लिए। धन्यवाद।